भाई देखिए, पहली बात तो मैं चुनौतियों से कभी घबराया नहीं। घबराता तो शायद मैं यहाँ तक पहुँचता ही नहीं।
Bihar में NDA सीटों का ऐलान हो चुका है। हमारे साथ Chirag Paswan ने बात करने के लिए। चिराग जी, पांच सीटों की सहभागिता आपको भी NDA में मिली है, किस तरीके से आप तैयारी कर रहे हैं और NDA की सहभागिता में आप किस तरीके से प्रधानमंत्री का जो लक्ष्य चार सौ का उसको पूरा करने जा रहे हैं?
भाई मुझे लगता है कि अब इस गठबंधन में सीटों के बंटवारे की और सीटों के चयन की भी घोषणा के बाद मुझे लगता है कि अब और जितनी सहजता से ये सब हुआ, ये दर्शाता है कि हमारे गठबंधन की ये खूबसूरती है और यही हम लोग की ताकत भी है। इस सहज तरीके से गठबंधन में सीटों का बंटवारा होना, सीटों का चयन होना, और इसके लिए मैं विशेष तौर पर हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, हमारे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी का, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी का और हमारे गठबंधन के तमाम घटक दल के साथी, वो हमारे बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय Nitish Kumar जी हों, उपेंद्र कुशवाहा जी हों, आदरणीय मांझी जी हों, इन सब ने और हमने, हमारी पार्टी ने मिलकर जिस सहज तरीके से उस एक लक्ष्य को प्राथमिकता देते हुए 400 का जो लक्ष्य हमारे प्रधानमंत्री जी ने हम लोग के लिए तय किया है, उस 400 के लक्ष्य को पूरा करने में बिहार की 40 की 40 सीटें अपना योगदान दें, उस दिशा में हम लोगों ने कार्य किया। और आज सीटों के इस घोषणा के बाद हम तमाम कार्यकर्ता अब अपने अपने क्षेत्र में इस रण को जीतने के लिए लगेंगे।
पिता का सिर से साया उठा, उसके बाद पार्टी पूरी बिखर गई, अपने ही परिवार आपके खिलाफ खड़े हो गए। उस वक्त आपने बड़ी मुश्किल से संजोया, आज जब पांच सीटें मिली है तो क्या चाचा का आशीर्वाद लेने जाएंगे आप, उनसे कुछ बात करेंगे?
भाई आ, लोग कहते हैं व्यक्ति नहीं समय बलवान होता है। ऐसे में मैं मानता हूँ जिस आशीर्वाद का आप जिक्र कर रहे हैं वो सबसे बड़ा आशीर्वाद मेरे पिता का हर कदम पर मेरे साथ रहा। इन तमाम विपरीत परिस्थितियों से ईमानदारी से मैं बोलूं, निकलना सहज कतई नहीं था, आसान कतई नहीं था। पिछले तीन सालों का संघर्ष और अभी ये एक पड़ाव मात्र है। अभी लोकसभा के बाद बिहार में विधानसभा के भी चुनाव होने हैं, तो अभी लंबे लक्ष्य हम लोगों ने अपने लिए ही तय किए हुए हैं। बस ये उम्मीद रखता हूं कि पापा के आशीर्वाद के साथ उन तमाम लक्ष्यों को, उन तमाम पड़ावों को इतनी ही सहजता और खूबसूरती के साथ हम लोग पार करते रहें।
एक आखिरी सवाल कि जिस तरीके से कहा जाता है कि खून का रिश्ता कभी छूटता नहीं है, भले ही चाचा अलग हो गए हैं लेकिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कही थी कि वो हाजीपुर से भी चुनाव लड़ेंगे, जहां पर उनके प्रत्याशी थे वहां से चुनाव लड़ेंगे। तो क्या आप चाचा से मनाएंगे, उनसे बात करेंगे कि वो आपके खिलाफ अब चुनौती आगे ना खड़ा करे जब आप NDA के हिस्सा हैं?
भाई देखिए, पहली बात तो मैं चुनौतियों से कभी घबराया नहीं। घबराता तो शायद मैं यहाँ तक पहुँचता ही नहीं। इन तीन साल निरंतरता में मैंने चुनौतियों का ही सामना किया and one after the other, Jin sequence का आपने जिक्र किया, वन आफ्टर the other मैंने सिर्फ चुनौतियों का ही मैंने सामना किया है। तो ऐसे में भविष्य में जो भी और चुनौती आएगी वो भी मेरी सराखों पर, उससे भी मैं डरूंगा नहीं, घबराऊंगा नहीं। बट हाँ, ये तमाम फैसले हमारे यहाँ घर के बड़े ही लेते हैं। जो वो फैसला लेना चाहें वो सर आंखों पर।
मुझे याद है कि जब आपकी पार्टी टूटी थी, आप चाचा को मनाने गए थे, उनके घर के बाहर आप गाड़ी में भी मौजूद थे, उस वक्त की स्थिति, आज जब आपको इस तरह से 5 सीटें मिली है तो क्या कहीं ना कहीं एक बड़ी खुशी की बात है कि जिस दर्द को आपने झेला जिया, अब कहीं ना कहीं हर्ष की बात है आपके लिए?
ऐसे में खुशी अहंकार को न्योता देती है। मैं कतई उसमें नहीं जाना चाहूँगा और मैं ईमानदारी से बोल रहा हूँ, मैं किसी की हार को देखकर खुश हूँ, मैं कतई उस सोच का व्यक्ति नहीं हूँ। मेरे पिता के दिए हुए संस्कार मुझे कभी ये नहीं कहते कि दूसरे को हराकर या दूसरे को नीचा दिखाकर आप खुश हों। मुझे संतुष्टि इस बात की है कि मेरे पार्टी के नेताओं ने जो संघर्ष किया, जिस दिन का आप जिक्र कर रहे हैं उस दिन मेरी तबीयत खराब थी, टाइफॉइड में था मैं, हाथ में मेरे कैंडुला लगा हुआ था, मेरे प्रदेश अध्यक्ष जी मेरे साथ उस दिन उस गाड़ी में थे, हम दोनों लोग अकेले वहां पर गए, लगभग डेढ़ घंटा हम लोग दरवाजे पर खड़े रहे, पर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला, किसी ने उस हालत में हम लोग को अंदर लेना ज़रूरी नहीं समझा। बट बहरहाल उन्हीं चीज़ों ने आपको मजबूत भी किया, उन्हीं कठिनाइयों ने आपको इन परिस्थितियों से लड़ने की ताकत दी। आज जिस भी मुकाम पर हूँ, इसका पूरा श्रेय मेरे पार्टी के हर उस कार्यकर्ता को जाता है जो उस दिन मेरे साथ खड़े थे, इस विश्वास के साथ कि आने वाले दिन हम लोग संघर्ष से पुनः वो सब हासिल कर लेंगे जिसका सपना मेरे पिता ने देखा था। तो आज का दिन मैं समर्पित सिर्फ अपने कार्यकर्ताओं को करूंगा।
सुना आपने Chirag Paswan को, जिनका साफ तौर पर कहना है कि प्रधानमंत्री का लक्ष्य जो है 400 सीट का, उसमें वो जरूर पूरा करेंगे। जिस तरीके से इनकी सहभागिता NDA में 5 सीटों की मिली है। वीडियो दिलीप अवस्थी के साथ प्रेरित कुमार, Times Now Navbharat.